के जहें दोस्तों कैसे आप स्मूम्मीत करते हैं डोग बहूत ही अच्छे होंगे दोस्तों आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं जानना चाहता हूं और आप लोगों के पास जो जानकारी है, जो आप लोग एब्जर्व कर रहे हैं, उसको मैं समझना चाहता हूँ, क्या ही आपके मन में क्या चल रहा है, तो अमीद करूँगा कि आप लोग इसका जवाब comments box में जरूर देंगे, दोस्तों सबसे पहला सवाल ये है, जो आपको training दी लगता है कि आपके जो भी doubts है, वो clear इसमें हो जा रहा है, जो आपको training जो meeting के मादे हम से दी जा रही है, दूसरा चीज़ी है कि जब आपको maker ID और checker ID लगाने की बात कही जा रही है, उसको बताया जा रहा है, ओनलाइन ट्रेनिंग दी जा रही है, तो क्या इस से पहले जो voucher बनाने की प्रक्रिया है, उसको बताया गया है, क्या फिर कारियोजना upload करने की प्रक्रिया को बताया गया है, इस चीज़ को आपको शमचना होगा, क्योंकि दूस्तों जब कारियोजना upload करने की प्रक्रिया आप नहीं जानते हैं, या फिर voucher feed करने की प्रक्रिया आप नह कीकत है जिस तरीके समझाना चाहिए उस तरीके से आपको समझाया जा रहा है या नहीं समझाया जा रहा है इस पे आप लोग टिपड़ी जरूर करिएगा इस वीडियो में दूसरी चीज यह है कि आपके जो भी डाउट्स है उसको क्लियर किया जा रहा है या नहीं किया जा र कि हर एक बात तो गोल गोल गुमाय जा रहा है कि आपके जू डाउट से उसको clear किया रहे है मैं ऐसा सोच़ रहे है कोई मैं ही ऐसा सोच पहा या मैं भी यह समझ पाया observe कर पाया तो इसलिए मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप लोग जरूर बताई दोस्तो कि आप लोग क्या सोच रहे हैं कि यह training जो दी जा रही है वो वास्तों में इसलिए दी जा रहे हैं कि आप लोग सीख पाएं या फिर केवल फॉर्मिल्टी पूरी की जा रही है दोस्तों इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मकसद है वो केवल ये है कि आपके मन में क्या चल रहा है और आपको क्या लग रहा है कि आखिर ये जो training हो रही है वो वास्तों में आपको सिखाने के लिए ही हो रही है पंचायत सच्छिवाले कि चारूरूप से payment start हो जाए इसलिए हो रही है या फिर जो उपर से आदेस आए है उसको केवल अपने आदेस के प्रति दिखावे के लिए हो रहे है कि हाँ यहाँ पे training हो गई है और सभी पंचायत सच्छिवाले है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई भी बात कोई बहुत सारे अभी पंचायत साय कैसे हैं जिनके पास बहुत सारी समस्याएं हैं वो अगर किसी से भी बोलते हैं तो उसका उचितने सकर्स नहीं निकल पाता है यह सच्छाई है तो आप लोग इस पे भी बात करिए और इस पे भी comments में जरूर बताएगा क्या ऐसा हो रहा है जो आप अपनी समस्याएं रख रहे हैं किसी भी अधिकारी के पास तो उस समस्या का हल अधिकारी कर रहे हैं या फिर गोल-गोल के वल घुमा रहे हैं आप लोग इसका भी जबाब comments box में जरूर दीजेगा क्योंकि दूस्तों समस्याएं कई सारी हैं सबसे पहली समस्या है payment लेकर उसके बात दूसरी समस्या है सचीवाले को लेकर जहां पर सचीवाले हैं वहाँ पर सिस्टम नहीं लगे हैं और ट्रेनिंग चालू है बोला जा रहा है कि जो फस्ट बार जो लॉग इन होगा ID पासवर्ण जिस सिस्टम से उसी सिस्टम से पूरा काम होने वाला है के पंचायत सहाय कारे करें क्यों मतलब क्यों ऐसा क्यों करें भाई जो प्राइवेट भावन लिया जा रहा है वहाँ पर जाके पंचायत सहाय कारे करें ये बहतरीन होगा और उसको पंचायत सचे वाले का रूप दे दिया जाए किसी के भी कोई भी हो माली जो ग्राम प्रणा कुई भी हो किसी के भी घर पे जागे कारे करना पंचायत सहाए के घर पे आप कैसे मतलब कुई मैनेज़ परिवार रहते हैंतो जहां पर सिस्टम रहने वाले हैं मालीजी वहाँ पे सभी लोग आने वाले किसी भी काम के लिए किसी भी वक्त आ जाने वाले हैं जो की टाइमिंग है 10 ते 5 वज़े तक तो कहीने कहीं जिस घर में उस सिस्टम रहेगा वो घर के जो फैमिली है वो भी कहीने कहीं डिस्टर्ब होने वाली है तो ऐसा कारी सु विधाय दी जाएंगी और मैं क्लियर बोल देना चाहता हूं अगर ये बेवस्था अच्छे तरीके से जहां पर नहीं हो पाई है किसी से भी आप बोल दीजे कि वहां पर बहतर तरीके से कारे करके दिखाईए संभाव ही नहीं है जब तक आप बहतर महसूष नहीं कर किसी भी अधिकारी को कोई मतलब उस तरीके का नहीं होता है कि कोई अगर समस्या कुछ बता रहा है तो उसको लोड लेके इसका निवारण कराई जा ऐसा किसी के पास नहीं दिख रहा है जहां तक मैं देख पर हूँ लेकिन आप क्या देख रहे हैं आप लोग भी दोस्तों कॉमेंट्स बोक्स में जरूर बताईएगा तो यह सारे सवाल थे मेरे मन में और उमीद करूँगा कि आप लोग इसे सुनेंगे और जो भी आपके मन में सवाल है इसके प्रती और इसके अलामा भी अगर कोई भी सवाल हो तो आप लोग कॉमेंट्स बोक्स में जरूर लेकिन इसमें मैं खुद समझना चाहता हूँ कि आखिर आप लोगों की मन में क्या चल रहा है इसलिए ये वीडियो बनाने का मेरा किवल यही मकसद है इसके अलबा और कोई मकसद नहीं है तो दोस्तों आप लोग कमेंट्स में जरूर बताईए अपने मन की बात और मैं फिर म मसने के बाद फिर मैं आपके सामने एक ऐसी ही वीडियो लेके रुबरू होंगा और कहीं न कहीं जो भी डाउट्स है इस सिस्टम को लेके और जो भी प्रक्रियायश चल रही है उसको लेके और आखिर जो भी लोग हैं जो सिस्टम से जुड़े हुए हैं और अधिकार हैं उससे खेल रहे हैं, आखिर कब तक खेलने वाले हैं, क्योंकि समय धीरे-धीरे वैसा आने वाला है, समी पा रहा है, कि टाइम तो लगने वाला है, ये देखने को मिल रहा है, बहुत सारे लोग परिशान कर सकते हैं, लेकिन फिर आगे चलके, वो जो परिशान करेंगे, वो कह मेंने कहीं एक जैलसी भी है कि आखी ऐसा कैसे हो रहा है इन लोग को ये सारी व्युस्थाय कैसे दी जा रही है तो इन सारी चीजों का आपको समझना होगा तो दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको ये तमाम चीज अच्छी लग्योंगी और आपके कॉमेंट्स का तो मुझे इ हैंद।